मेहूल एक समुदर टटपर जाने के लिए विचा छोड़ देता है फिर उन्होंने जंगलों में ट्रेक के लिए जाने का फिसला किया यह तस्विर देखे आप बता सकते हैं यह तस्विर असली है यह नगली यह एक नगली तस्विर है पेड़ो के छाय को देखे तीन पेड़ो में दाई और छाय है और एक पही और चाय यह वीबगी स्टोर शेर के सबसे बड़े स्पोर्स छोड में से एक था लेकिन यह मालिक स्टोर में नेरंतर चोर होने से परिशन था स्टोर में हमेशा बीड होती थी और चोर को पकड़ना मुश्किल था एक दिन मालिक ने सभी CCTV पुटिजर के जाज करने का फेसला किया क्या आप पता लगा सकते हैं कि चोर कौन है एक दो तीन या चार चार चोर हेक पुटेस डो में हमस्की टीशर्ट बड़ी दिख रही है बोस से लोग बीना टिकेट के ट्रेन में यात्रा कर रहे थी इसलिए टिकेट इंस्पेक्टर ने आचरे जनक यात्रा देने और उन दोनों लोगों को पकड़ने का फिसला किया इंस्पेक्टर ने सेम को टिकेट मांगा सेम करते हैं मैंने टिकेट करेदा था लेकिन मेरे सामने बेटे यात्री ने किटकी खोड़े और मेरे टिकेट उड़ गया क्या सेम ने टिकेट के इंस्पेक्टर से जुट बोला था हाँ या नहीं सेम मुझे बूला ट्रेन में हावा बाहर से अंदर की वोरो चलेगी इसलिए टिकेट किर्गी से बाहर नहीं जा सकता एक बच्च को पास के खेल के मैदन से अपरन कर लिया जाता है जसस में उल्मामलिक के जज के लिए आया मा का काना है कि वर्ष से इस पार्क का दोरा कर रही है मैं यहां सभी को जानती हूँ और जब उसका आपरन हुआ तो कोई अंजन्वेक्ती भी नहीं था इतर मेहुल ने अन्य लोगों से पुछता शुरू कर दिया एक दादी ने कहा मैं यहां हर किसी को सालों से जानती हूँ हम रोज मिलते हैं उन में से कोई भी ऐसा नहीं कर सकता मा मेहुल को खेलके मैदान के पिछले तीन वर्ष के CCTV पूटेज दिखा थी क्या आप इस पूटेज को देखकर अंदजा लगा सकते हैं कि कि इसने अपरन किया A, B, C या D पूटेजों में दी को एक कुमटकट ले जाने के लिए दिखा जाना सकता है लेकिन दिसरे परश तक बच्चा एक कुमटकट के लिए बहुत बड़ा होगा वह संदीक तो लग रही है स्री थॉम संशेर के सबसे बड़ी आमिर बेक्ति थे उनके तो बेटे और एक बेटी थी इस चगड़ों के कारण उनने अपने दोनों बेटों को छोड़ दिया एक दिन उनके छोटे बेटे रवी पर हमला किया जाता है रवी बच गया लेकिन उसके हालत बहुत कम्बिर थी जसस मेहुलने रवी के पीता को खूं किया और बताया कि उसका बेटा इसपताल में कुरपे जन दिया जाए इसके बाद मेहुन ने रवी के भाई को फोन किया और बताया कि उसका मेह अस्पतल में एक रुपए जन दिया जाए ये तिनों अस्पतल पहुचे तिनों को देखते हुए कि आप अनुमान लगा सकते ही कि रवी के उमारने की कोशिश किसने की बहन भाई या फिक्ता मिश्टर कांटन के दो बिटे थे और मेहुन ने ये नहीं बताया था कि कौन सा बिटा अस्पताल में है उससे कैसे बता चला कि ये रवी है उने रवी को मानने के कोशिस की सबसे बड़ी लोटरी ड्रॉ की घोशन की जाने वाली थी एंकर ने तिसरे पुरसकार के लिए टिकित नमबर बताया और शौन उसे लेने के लिए मंज पर आया तब एंकर ने सेकन वे पुरसकार के लिए टिकित नमबर को बुलाया और टिटेक्टिव मेहुन उसे इकटा करन की कोyeah शवक मैं करनें जब एक पूरसकार के लिए टिकित नमर की घुशना की तो तीन लोग पूरसकार mel करने के लिए मंज़ पर ओंग बागए किवेरी किवल एक पास मूँल टिकित है मे वूल उने अपने टिकिट दिखाने के लिए कहा क्या आप इन टिकिटों को देख सकते हैं और मुल की परज़न कर सकते हैं एक दो या तिन यह पर पहला टिकिट दो को रसकर जितने वारे टिकिटों के पैटरन से मेल खाता है मेहुल ने अपने घर के सामने चोड को देखा उसने चोड का पिच्छा करना शुरू कर दिया थोड़ी देर बात मेहुल तिन सड़कों के सामने आया क्या आप तरह कर सकते हैं कि चोड किस सड़क से भगा है A, B, YS, C सड़क A, कीचड यूपते हैं और चोड ने उस पर पेरो के निशन छोड़े होंगे रोड B पर CCTV कैमेरा लगा है तो इसलिए B से नहीं जा सकता चोड को पकड़े जाने का खत्रा होगा इसलिए उसने सड़क C ले ली और मेहुल ने उसे पकड़ लिया पुरुष केंविल माइक महिला ओलिविया एलेन स्कीम आपकी साहता के लिए तीन शर्थ है ओलिविया की वुमन माइक की पत्नी है केंग कभी किम से नहीं मिले किम एक एकल बच्चा है क्या आप इन तीन स्टीटियो को देख सकते हैं और उनमर लगा सकते हैं कि कीम का पत्ती कौन है कें, बिल या माइक ओलिविया और एलेन स्कीम से नहीं मिले इसलिए ओलिविया के कें के पत्ती होगी और किम के पत्ती बिल होंगे एक चिडिया घर में चोरी हो गई चोरी के जाच के लिए जासस मेहूल को तुरंत बुलाया गया मेहूल उस लड़की से बात करता है जिसका हैंड बैप चोरी हो गया थार लड़की पूरी गटना बताती है चिरियागर की वर्दी पर ने एक आदमी पीचे से आया और उसका बैक चिन कर भाग गया मैं उसका चेरा नहीं देख पारे मेहुल ने चिरियागर के सबी करमचारियों पर एक नजर रखी क्या आप उन पर एक नजर डाल सकते हैं और अनुमान लगा सकते हैं कि चोर कौन है A.B. यसी B. एक हीरन को मास किला रहा है लेकिन हीरन शाकारी होते है इस यपने चीडिया घर के कर्मचारी की तरों कपड़े पने और बैक चुरा लिया